Hello guys, welcome to Ajab Gajab GK tricks. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे यूनेस्को की लिस्ट में हमारे भारत देश से कितने स्थल जो है शामिल अभी तक किए जा चुके हैं। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन तो हमेशा पूछे जाते हैं। आप लोग प्रीवियस क्वेश्चन उठा कर के देख लीजिए, तो यहाँ से आप लोग पाएंगे कि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है पूछे जा चुके हैं। अब तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं उनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो जो है ये है। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बतलाऊंगा कि कौन से स्थल जो है कहाँ पर पड़ते हैं, कौन से राज्य में पड़ते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फिर बिना देर किए हुए इस ट्रिक को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले नंबर पे है आगरा का किला, और इसे शामिल किया गया था 1983 में, और ये आपका पड़ता है यूपी में, उत्तर प्रदेश में। देखिए आगरा का किला हो गया, आगरा का ताजमहल हो गया, हम लोग सब लोग जानते हैं कि ये यूपी में है, तो इसे ट्रिक से बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसे सब लोग जानते हैं। देखिए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ कि इसका जो निर्माण कराया था, आपसे ये पूछ सकता है कि आगरा का किला निर्माण किसने कराया था, तो इसे कराया था आपका अकबर ने कराया था, और इसे बनाने में जो है आगरा का किला को बनाने में आठ साल लग गए थे। ओके, नेक्स्ट में आते हैं अजंता की गुफाएं। इसे शामिल किया गया था 1983 में, और ये पड़ता है आपका महाराष्ट्र में। तो इसे हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए अजंता से हम लोग करेंगे आओ जनता, ठीक है, अजंता से करेंगे, क्या करेंगे, आओ जनता। हम लोग क्या बनाएं, फिलहाल हम लोग का राष्ट्र है, लेकिन आप क्या बनाएंगे, महाराष्ट्र बनाएंगे, ठीक है। अजंता नाम आएगा तो आपको करना है आओ जनता। ओके, आप जनता को बुला रहे हो, बोल रहे हो आओ जनता, क्या बनाएंगे, एक महाराष्ट्र बनाएंगे। ओके, फिलहाल राष्ट्र है लेकिन क्या बनाएंगे, महाराष्ट्र। तो ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। देखिए अजंता की जो गुफा है वो उनतीस चट्टानों को काट कर बनाया गया है, और इसकी खोज जो है आर्मी ऑफिसर जॉन स्मिथ 1819 में शिकार करने के क्रम में इसकी खोज की थी। ओके, कितना में, 1819 में। नेक्स्ट है आपका एलोरा की गुफाएं, और इसे भी शामिल किया गया था 1983 में, और ये भी आपका पड़ता है महाराष्ट्र में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। एलोरा से हम लोग करेंगे एलोवेरा। ओके, एलोवेरा एक औषधि है, ठीक है। एलोवेरा करेंगे, वो क्या है, औषधि नहीं है, वो क्या है, महा औषधि है, ठीक है। एलोवेरा क्या है, एलोरा से हम लोग करेंगे एलोवेरा, और एलोवेरा क्या है, महा औषधि। महा औषधि से आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। ओके, और एलोरा की गुफा जो है इसमें टोटल जो है सौ गुफाएं हैं, लेकिन पर्यटकों के लिए जो है थर्टी फोर गुफाओं को जो है खोला गया है। नेक्स्ट है आपका ताजमहल, और इसे भी शामिल किया गया था 1983 में। ये भी आपका पड़ता है कहाँ पर ही, यूपी में। इसे भी ट्रिक से बताने की ज़रूरत नहीं है कि कौन से राज्य में पड़ता है।
देखिए ताजमहल का इम्पोर्टेंट बात ये है कि इसके जो वास्तुकार थे, मिस्त्री थे, वो थे उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद ईसा थे। इसे हम लोग सब लोग जानते हैं कि इसे क्यों बनाया गया था, वो मुमताज़ बेगम की याद में बनाया गया था। लेकिन आप लोग नहीं जानते होंगे कि मुमताज़ बेगम का दूसरा नाम है आपका बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम। मुमताज़ महल का दूसरा नाम क्या है? अर्जुमंद बानो बेगम। क्वेश्चन में आपको ये भी पूछ सकता है कि मुमताज़ बेगम का दूसरा नाम क्या है। नेक्स्ट है आपका महाबलीपुरम के स्मारक, और इसे शामिल किया जाता है 1984 में, और ये आपका पड़ता है तमिलनाडु में। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। महाबलीपुरम में देखिए साउंड आ रहा है बाहुबली, एक बाहुबली मूवी था, ओके, तो हम लोग उसको ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। महाबलीपुरम से हम लोग क्या करेंगे, बाहुबली। हम लोग जानते हैं कि जो बाहुबली जो है वो साउथ मूवी है, ओके, और वहाँ साउथ में क्या बोली जाती है, तमिल बोली जाती है, तेलुगु बोली जाती है, ओके। बाहुबली जो मूवी बनी थी वो किस भाषा में बनी थी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा। तो तमिल से आपका हो जाएगा तमिलनाडु। महाबलीपुरम से हम लोग क्या करेंगे, बाहुबली, वो किस भाषा में मूवी बनी थी, तमिल, तेलुगु, तमिलनाडु। तो तमिल से आपका हो जाएगा तमिलनाडु। तो ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। ओके, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका सूर्य मंदिर, और इसे शामिल किया गया था 1984 में, और ये आपका है उड़ीसा में है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। सूर्य जो है क्या ओढ़े हुए हैं, देखिए उड़ीसा में आपका साउंड आ रहा है ओढ़े, ठीक है, उड़ीसा से हम लोग क्या करेंगे, ओढ़े। सूर्य जो है गर्मी को ओढ़े हुए है, ठीक है, सूर्य क्या है, गर्मी को ओढ़े हुए है, ओढ़े से आपका हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट है आपका मानस वन जीव अभयारण्य और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, इन दोनों को शामिल किया गया था 1985 में, और ये दोनों हैं कहाँ, असम में है। तो इन दोनों को हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। मनुष्य जब वन में रहता था, ठीक है, मानस से हम लोग करेंगे मनुष्य, और वो जब वन में रहता था और प्लस वो लोग क्या करते थे, रंगे हुए रहते अपने फेस को, क्या काजीरंगा से हम लोग करेंगे, रंगे हुए रहते थे अपने फेस को, ठीक है, जंगल में रहते थे और अपने फेस को रंगे हुए रहते थे। काजीरंगा में हम लोग लेंगे रंगे हुए होते थे। तो वो लोग रहने के लिए अपना घर नहीं बनाते थे, लेकिन क्या करते थे, आसमान के नीचे रहते थे। असम से हम लोग करेंगे आसमान के नीचे, ठीक है, मानस से करेंगे मनुष्य जब वन में रहता था और अपने फेस को रंगे हुए रहता था, वो लोग घर नहीं बनाते थे, क्या करते थे, आसमान के नीचे रहते थे। ओके, तो ऐसे रिलेट करके इन दोनों को याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका केवला देव राष्ट्रीय उद्यान, और इसे शामिल किया जाता है 1985 में, और ये है आपका राजस्थान में है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे कि देखिए यहाँ पे आपका साउंड आ रहा है केवल देव, केवला देव से हम लोग करेंगे केवल देव। केवल देव लोग ही कहाँ पर रह सकते हैं, राजस्थान में रह सकते हैं, क्योंकि वहाँ इतनी भयंकर गर्मी पड़ती है कि कोई भी इंसान जल्दी नहीं रह सकता है, ठीक है। रेगिस्तान में, राजस्थान के रेगिस्तान में कोई भी इंसान नहीं रह सकता, केवल देव लोग ही कहाँ रह सकते हैं, राजस्थान में, वरना आम इंसान राजस्थान में नहीं रह सकता है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है राजस्थान में पड़ता है।
नेक्स्ट है आपका फतेहपुर सीकरी और इसे शामिल किया गया था 1986 में और ये जो है यूपी में है, उत्तर प्रदेश राज्य में है। देखिए इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। यहाँ पे साउंड आ रहा है फतेह, ठीक है। यदि आप लोग कहीं पर विजय हासिल करते हो, फतेह हासिल करते हो, तो क्या होते हो आप लोग अप चढ़ते हैं, U P, okay, up, U P क्या होता है अप। जब आप फतेह हासिल करते हो मुसीबत पर तो आप क्या करते हो, एक लेवल अप चढ़ते हो, ठीक है, up, U P, up, okay, up से आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए फतेहपुर सीकरी में ही जो है, देखिए फतेह सीकरी के अंदर में जो है बुलंद दरवाज़ा, दीवाने खास, दीवाने आम और ख्वाब महल, पंच महल, हिरन मीनार महल और जोधाबाई महल जो है इसके अंदर में है फतेहपुर सीकरी। और बुलंद दरवाज़ा जो है उसको ये क्वेश्चन पूछता है कि बुलंद दरवाज़ा कब बनाया गया था, ठीक है। फतेहपुर सीकरी के अंदर क्या है, बुलंद दरवाज़ा भी है, तो बुलंद दरवाज़ा को कब बनाया गया था, वो गुजरात विजय के समय बनाया गया था। और बुलंद दरवाज़ा जो है एशिया का सबसे बड़ा दरवाज़ा है, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका हम्पी अवशेष और इसे शामिल किया गया था 1986 में और ये आपका है कर्नाटक में है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। हम्पी में हम लोग करेंगे हम्पटी, ठीक है। एक मूवी आया था हम्पटी शर्मा की दुल्हनिया, ओके, हम्पटी शर्मा की दुल्हनिया आया था, बड़ी मस्त मूवी है। तो इसको हम लोग हम्पी से करेंगे हम्पटी, ठीक है, हम्पटी शर्मा की दुल्हनिया। हम्पी से क्या करेंगे, हम्पटी शर्मा, शर्मा की दुल्हनिया। और वो जो मूवी थी, मूवी में क्या होता है, लोग नाटक दिखाते हैं, ओके, मूवी में क्या होता है, नाटक दिखाते हैं। हम्पी से करेंगे हम्पटी शर्मा की दुल्हनिया। और मूवी में क्या होता है, लोग नाटक दिखाते हैं, नाटक से आपका हो जाएगा कर्नाटक। तो इस तरह से आपका हो जाएगा हम्पी अवशेष जो है वो कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट, और इसे बनाया था विजयनगर के हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने बनाया था इसको। नेक्स्ट है आपका खजुराहो का मंदिर और इसे शामिल किया गया था 1986 में और ये पड़ता है आपका मध्य प्रदेश राज्य में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। खजुराहो से देखिए साउंड आ रहा है आपका खुजलाहो, ठीक है, खजुराहो से आपका साउंड आ रहा है खुजलाहो। आप कब खुजलाते हो, जब आपको कोई बात समझ में नहीं आती है तो आप क्या करते हो, सर खुजलाने लगते हो। और आप कहाँ खुजलाते हो, सिर के मध्य भाग में, ठीक है, सिर के मध्य भाग में क्या करते हो आप, खुजलाने लगते हो। मध्य से आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश। कब खुजलाते हो, कुछ समझ में नहीं आता है, कहाँ खुजलाते हो, सिर के मध्य भाग में, मध्य से आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश। और खजुराहो का मंदिर का निर्माण जो है चंदेल वंश के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है आपका एलिफेंट गुफाएं, ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा है, इसे भी ज़रूर याद रखिएगा। इसे शामिल किया गया था 1987 में और ये आपका पड़ता है महाराष्ट्र में। देखिए इसको ऐसे याद करेंगे, देखिए एलिफेंट, एलिफेंट में आपका हो गया हाथी, ठीक है, और हाथी जो है क्या होता है, महाशक्तिशाली होता है, ठीक है। हाथी क्या होता है, महाशक्तिशाली, महा से आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। नेक्स्ट है आपका चोल मंदिर और इसे शामिल किया गया था 1987 में और ये आपका पड़ता है तमिलनाडु राज्य में। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, चोल से हम लोग करेंगे चल, ठीक है, मैं मंदिर से चला गया, ठीक है, चोल से करेंगे चल, चला गया मंदिर से मैं कब, जब तुम नहीं मिले। तमिलनाडु से हम लोग करेंगे तुम नहीं मिले, ओके, मैं मंदिर गया था लेकिन मंदिर से चला गया, ठीक है, चला गया मंदिर से कब, जब तुम नहीं मिले, तमिलनाडु से तुम नहीं मिले। तो ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए चोल मंदिर जो है इसमें दो मंदिर आती हैं, एक बृहदेश्वर मंदिर जिस जिसको कि 1987 में यूनेस्को में शामिल किया गया था, और दूसरा मंदिर आता है चोल मंदिर में आपका आता है एरावतेश्वर मंदिर, जिसको कि 2004 में यूनेस्को के लिस्ट में शामिल किया गया था। नेक्स्ट ये आपका पतदकल के स्मारक और इसे शामिल किया गया था 1987 में और ये जो है कर्नाटक राज्य में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। आपने किसी से पता मांगा, ठीक है, तो वो क्या बोला, पता देंगे कल, ठीक है, पतदकल से हम लोग करेंगे पता देंगे कल, लेकिन आपने जान लिया था कि वो क्या कर रहा है, नाटक कर रहा है, वो पता नहीं देने वाला, ठीक है। आपने किसी से पता मांगा तो उसने क्या बोला, पता देंगे कल, पतदकल से हम लोग करेंगे पता देंगे कल, ठीक है, और आप जान गए वो क्या कर रहा है, नाटक कर रहा है, क्योंकि वो पता नहीं देने वाला है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा पतदगल के स्मारक जो है वो है कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट है आपका सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान और इसे शामिल किया गया था 1987 में और ये आपका पड़ता है पश्चिम बंगाल में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे कि इंसान लोग जो है सुंदर होते हैं, ठीक है, सुंदर लोग होते हैं, कहाँ के लोग होते हैं वो, बंगाल के लोग, ठीक है, बंगाल के लोग क्या होते हैं, सुंदर होते हैं। सुंदरवन आएगा तो आपको यहाँ पर पकड़ना है सुंदर, और सुंदर कहाँ के लोग होते हैं, बंगाल के लोग, बंगाली लोग क्या होते हैं, बहुत सुंदर होते हैं। तो ऐसे रिलेट करके आते हैं। और ये सुंदरवन जो है रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। तो एग्जाम में आपको ये भी पूछ सकता है कि रॉयल बंगाल टाइगर जो है कहाँ मिलता है और कौन से राष्ट्रीय उद्यान में जो है पाया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, सुंदरवन में। नेक्स्ट है आपका नंदा देवी व फूलों की घाटी, इसे शामिल किया गया था 1987 में और ये है आपका उत्तराखंड में। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए यदि आप लोग फूलों की घाटी में घूमने जाइएगा तो आप लोग को जाने से कैसा महसूस होगा, ऐसा महसूस होगा जैसे कि स्वर्ग धरती पर उतर आया, ठीक है। फूलों की घाटी में घूमने जाने से क्या होगा, आपको महसूस होगा कि स्वर्ग नीचे उतर आया है, उतर आया है से आपका हो जाएगा उत्तराखंड, ओके। फूलों की घाटी में घूमने से आपको कैसा फील होगा, स्वर्ग नीचे उतर आया है, उत्तरा से आपका हो जाएगा, उत्तर से आपका हो जाएगा उत्तराखंड। और उन फूलों की घाटी में साथ साथ कौन उतर आई है, देवी भी उतर आई है, ठीक है। नंदा देवी में हम लोग साउंड क्या पकड़ेंगे, देवी, देवी भी क्या है, नीचे उतर आई है, उत्तर से आपका इसमें भी क्या हो जाएगा, उत्तराखंड। तो इस तरह से दोनों आपका हो जाएगा नंदा देवी प्लस फूलों की घाटी कहाँ पर है, उत्तराखंड में है।
नेक्स्ट है आपका सांची का स्तूप और इसे शामिल किया गया था 1989 में और ये आपका पड़ता है मध्य प्रदेश में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। सांची से हम लोग साउंड पकड़ेंगे सच्ची, ओके। सांची से हम लोग क्या करेंगे? सच्ची। यदि आपसे कोई पूछता है कि कहीं झूठ तो नहीं बोल रहे हो तो आप क्या बोलते हो? सच्ची में, ठीक है, सच्ची में मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। सच्ची में माँ से आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश, ओके। सच्ची, सांची से हम लोग क्या करेंगे? सच्ची में, और में से हो जाएगा क्या? मध्य प्रदेश। तो इस तरह से आपका हो जाएगा। सांची का स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। और इस सांची को बनवाया था, किसने बनाया था? अशोक ने बनवाया था, ओके। क्वेश्चन में ये भी पूछता है कि सांची का स्तूप जो है वो किनके द्वारा बनवाया गया था, तो आंसर होगा आपका सम्राट अशोक ने। नेक्स्ट है आपका हुमायूं का मकबरा और इसे शामिल किया गया था 1993 में और ये आपका पड़ता है दिल्ली में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। हु, देखिए यहाँ पर हम लोग हुमायूं से पहला वर्ड जो आपका आ रहा है वो आ रहा है आपका क्या? हु। तो हु, हु से कौन, मतलब कौन आपके दिल में रहता है, ठीक है। हु से हम लोग करेंगे कौन, हु से क्या, हु इंग्लिश वर्ड है, हु का अर्थ होता है कौन, कौन आपके दिल में रहता है, दिल से आपका हो जाएगा दिल्ली। क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछता है कि हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था, तो इसका राइट आंसर होगा आपका हमीदा बानो बेगम के द्वारा, जो कि उसकी पत्नी थी, ओके। और हमीदा बानो बेगम को ही हाजी बेगम भी बोलते हैं। और हुमायूं की मृत्यु कैसे हुई थी ये भी पूछता है। हुमायूं की मृत्यु, मृत्यु जो हुई थी वो सीढ़ियों से गिरकर हुई थी। या तो क्वेश्चन घुमा के ये भी पूछता है कि सीढ़ियों से गिरकर जो है किस महाराजा की मृत्यु हुई थी, तो आंसर क्या होगा? हुमायूं की। नेक्स्ट है आपका कुतुब मीनार और इसे शामिल किया गया था 1993 में और ये आपका पड़ता है दिल्ली में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। कुतुब मीनार से हम लोग लेंगे जब तुम बीमार, ठीक है, कुतुब मीनार जब तुम बीमार, कुतुब मीनार जब तुम बीमार हुए तो क्या हुआ, उसके साथ साथ तुम्हारा दिल भी उदास हो गया। जब तुम बीमार हुए तो क्या हुआ, तुम्हारा दिल भी उदास हो गया। तो इस तरह से आपका हो जाएगा। कुतुब मीनार कहाँ है? दिल्ली में है। और क्वेश्चन एक बार ये भी पूछा था कि कुतुब मीनार की ऊंचाई कितनी है, तो इसका राइट आंसर होगा 72.5 मीटर और इसकी चौड़ाई है 2.75 मीटर। और कुतुब मीनार का निर्माण स्टार्टिंग में जो है कुतुबुद्दीन ने स्टार्ट करा था इसका निर्माण करने के लिए, लेकिन अंत में इल्तुतमिश ने इसको पूरा किया था, ओके। नेक्स्ट है आपका भारतीय पर्वतीय रेल और इसे शामिल किया गया था 1999 में। दार्जिलिंग रेलवे जो जो कि आपका पड़ता है पश्चिम बंगाल में, नीलगिरी जो कि आपका पड़ता है तमिलनाडु में, और कालका शिमला जो कि आपका पड़ता है हिमाचल प्रदेश में। ओके, हम लोग सब लोग जानते हैं दार्जिलिंग, दार्जिलिंग कहाँ है? बंगाल में है। नीलगिरी, देखिए नीलगिरी कहाँ है, इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं कि जब नीलगिरी तुम्हारे शर्ट पर क्या हुई, जब तुम तुम्हारे शर्ट पर नीलगिरी तो क्या किया, तुम नहीं मिले, तमिलनाडु।
तुम नहीं मिले से आपका हो जाएगा तमिलनाडु। नीलगिरी किस पर? तुम्हारे कपड़े पर। तो क्या हुआ? तुम नहीं मिले, तुम नहीं मिले से तमिलनाडु। तो नीलगिरी कहाँ है? तमिलनाडु में। आपका नेक्स्ट है कलका शिमला, जो कि हिमाचल प्रदेश में। शिमला हम लोग सभी लोग जानते हैं कहाँ पर ये, हिमाचल में। नेक्स्ट है आपका महाबोधि मंदिर और इसे शामिल किया गया था 2002 में और ये आपका है पटना में। और इसको याद करने के लिए ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि महाबोधि, बोधि मतलब बुद्ध का नाम जैसे ही आता है तो हम लोग सब लोग जानते हैं कि बोध गया जो कि कहाँ पर ही है, पटना में है। तो इसे याद करने के लिए ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। नेक्स्ट है आपका भीमबेटका की गुफाएं और इसे शामिल किया गया था 2003 में और ये आपका पड़ता है मध्य प्रदेश में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। हम लोग सभी लोग जानते हैं कि भीम बहुत ज़्यादा शक्तिशाली था और जब भी वे लोग युद्ध करने जाते थे होंगे तो क्या भीम क्या कहाँ रहता था? हमेशा मध्य में खड़ा रहता था होगा, ठीक है। भीम कहाँ रहता था होगा? मध्य में, सबसे बीच में खड़ा रहता था होगा। तो मध्य से आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश, ओके। भीम बेटका का अर्थ होता है भीम के बैठने के स्थान और हिंदू ग्रंथ महाभारत के अनुसार भीम का निवास स्थान भी इन्हीं गुफाओं को बोला जाता है, ओके। इसीलिए इसका नाम भीम बेटका की गुफाएं रखी गई। नेक्स्ट है आपका चंपानेर पावागढ़ पार्क और इसे शामिल किया गया था 2004 में और ये आपका पड़ता है गुजरात राज्य में। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, चंपा, ठीक है, चंपानेर, यहाँ हम लोग साउंड पकड़ेंगे चंपा, और चंपा जब पाँव में पायल, ठीक है, यहाँ से पकड़ेंगे क्या, चंपा, और पावा से हम लोग पकड़ेंगे पाँव में। चंपा जब पाँव में क्या करती है, पायल पहन के गुजरती है, ठीक है। चंपा क्या करती है, पाँव में पायल पहन के क्या करती है, हमारे घर के बगल से गुजरती है। गुजरती से आपका हो जाएगा गुजरात। तो इस तरह से चंपानेर पावागढ़ पार्क कहाँ पर ही है, गुजरात में है। नेक्स्ट है आपका छत्रपति शिवाजी टर्मिनल और इसे शामिल किया गया था 2004 में और ये पड़ता है आपका महाराष्ट्र में। और इसको हम लोग आइसोलेट करके याद करेंगे। देखिए छत्रपति शिवाजी कौन थे, वो महाराजा थे, ठीक है। छत्रपति शिवाजी कौन थे, महाराजा थे। तो महाराजा में यहाँ पे साउंड आ रहा है महाराष्ट्र, महाराजा से क्या करेंगे हम लोग, महाराष्ट्र करेंगे। और छत्रपति शिवाजी टर्मिनल का पहले जो इसका नाम था वो था विक्टोरिया टर्मिनल, इसका नाम था, क्या नाम था, विक्टोरिया टर्मिनल। नेक्स्ट है आपका लाल किला और इसे शामिल किया गया था 2007 में, ये आपका है दिल्ली में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, लाल होता है क्या चीज़, आपका दिल, ओके। लाल क्या होता है, आपका दिल होता है। तो इस तरह से लाल किला कहाँ पर ही है, दिल्ली में है।
देखिए लाल किले का जो निर्माण कराया था वो शाहजहाँ ने करवाया था और 1638 में ही शाहजहाँ ने क्या किया था, दिल्ली को जो है अपना राजधानी बनाया था। ओके, कितना में, 1638 में दिल्ली को राजधानी बनाया था। नेक्स्ट है आपका जयपुर का जंतर मंतर और इसे शामिल किया गया था 2010 में और ये आपका पड़ता है राजस्थान राज्य में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे कि जो लोग जंतर मंतर करते हैं वो लोग क्या करते हैं, दूसरे के दिमाग में राज्य करते हैं। ठीक है, जो लोग जादू टोना जंतर मंतर करते हैं वो लोग क्या करते हैं, दूसरों के दिमाग में राज्य करते हैं। तो राज्य से आपका हो जाएगा राजस्थान। और जंतर मंतर का निर्माण जो है वो कराया था राजकुमार जय सिंह द्वितीय ने। ठीक है, देखिए यहाँ पर भी जयपुर में है तो वहाँ के राजा भी कौन थे, जय सिंह। तो इसका निर्माण किसने कराया था, जय सिंह द्वितीय ने। ओके, नेक्स्ट है आपका पश्चिमी घाट और इसे शामिल किया था 2012 में। देखिए पश्चिमी घाट जो है वो किसी एक राज्य में नहीं है, यह गुजरात और महाराष्ट्र की सीमा से स्टार्ट होता है, उसके बाद फिर गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल से होते हुए कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। ओके, नेक्स्ट है आपका राजस्थान के पहाड़ी दुर्ग और इसे शामिल किया गया था 2013 में और ये आपका पड़ता है राजस्थान में। देखिए टोटल जो है वो छः दुर्ग है आपका, चित्तौड़गढ़ दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग, रणथंभौर दुर्ग, गागरोन दुर्ग, आमेर दुर्ग और जैसलमेर दुर्ग। अब इन छः को हम लोग आइसोलेट करके याद करेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर समझिएगा। देखिए चित्तौड़गढ़ से हम लोग लेंगे चीता को गाड़ सकते हैं इजीली, कहाँ पर ही, राजस्थान में, क्योंकि वहाँ मिट्टी नहीं होती है, चारों ओर बालू होती है, तो चीता को हम लोग इजीली गाड़ सकते हैं। चित्तौड़गढ़ से आपका हो जाएगा चीता को गाड़ सकते हैं कहाँ पर ही, राजस्थान में। कुंभलगढ़ से हम लोग लेंगे कुंभ मेला, जहाँ पर लगता है नदी के किनारे में लगता है, चारों ओर क्या होता है, बालू होता है। ठीक है, कुंभ मेला में क्या होता है, चारों ओर बालू होता है और राजस्थान में भी क्या है, चारों ओर बालू है। नेक्स्ट है आपका रणथंभौर, तो यहाँ पर हम लोग पकड़ेंगे, आप रथ को चलाते हुए बोर हो जाओगे। ठीक है, रथ को चलाते हुए आप लोग कहाँ बोर हो जाओगे, राजस्थान में, क्योंकि चारों ओर बालू होता है और रथ को क्या होगा, घोड़ा जो है खींच नहीं पाएगा, तो आप लोग रथ को चलाते हुए बोर हो जाओगे। रणथंभौर से हम लोग करेंगे रथ को बोर। रणथंभौर से हम लोगों ने क्या किया, रथ को चलाते हुए आप क्या हो जाओगे, बोर हो जाओगे, कहाँ पर, राजस्थान में। नेक्स्ट है आपका गागरोन, यहाँ से हम लोग लेंगे गगन। ठीक है, गागरोन से हम लोग लेंगे गगन। आप लोग गगन को दूर दूर तक देख सकते हो, कहाँ पर, राजस्थान में, क्योंकि वहाँ पर ही ना ही पेड़ पौधे ना ही पहाड़ कुछ भी नहीं होते हैं, तो गगन को आप लोग दूर दूर तक कहाँ पर देख सकते हो, राजस्थान में। नेक्स्ट है आपका आमेर, और आमेर से हम लोग लेंगे अमीर। अमीर लोग जो है कहाँ पर ही अपना पैसे का यूज़ नहीं कर सकते राजस्थान में, क्योंकि चारों ओर बालू बालू है, तो वहाँ पर कोई भी दुकान और ना ही कोई मॉल मिलेगा। ठीक है, आमेर से हम लोगों ने क्या किया, अमीर लोग।
कहाँ पर ही भूखे मरेंगे? राजस्थान में, क्योंकि वहाँ पर ही ना ही कोई मॉल है और ना ही कोई दुकान है। नेक्स्ट है आपका जैसलमेर, इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे, जैसलमेर का जल से मर, ठीक है, जल के बिना कहाँ मर जाएंगे लोग? राजस्थान में। जैसलमेर से जल के बिना मर जाएंगे लोग कहाँ पर ही? राजस्थान में, क्योंकि वहाँ पानी नहीं मिलता है। ओके, तो इस तरह से आप लोग छः दुर्ग को इजीली याद कर लोगे। नेक्स्ट है आपका ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका शामिल किया गया था 2014 में और ये आपका हिमाचल प्रदेश में। हिमालय हम लोग सब लोग जानते हैं कहाँ पर ही, हिमाचल प्रदेश में, तो इसे ट्रिक से बताने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट है आपका रानी की वाव, और इसे बोला जाता है रा, रानी की बावड़ी भी बोला जाता है, और ये इसे शामिल किया गया था 2014 में और ये है गुजरात में। इसे हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, राजा रानी, ठीक है, राजा रानी का ज़माना क्या हो गया? गुजर गया। ओके, राजा रानी का ज़माना क्या हो गया? गुजर गया। गुजर से आपका हो जाए गुजरात। तो इस तरह से रानी की बाव जो है वो है कहाँ? गुजरात में। नेक्स्ट है आपका नालंदा विश्वविद्यालय, इसे शामिल किया गया था 2016 में और ये आपका है बिहार। हम लोग सभी लोग जानते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर है? बिहार में है। तो इसे याद कराने के लिए किसी ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, इसे शामिल किया था 2016 में और ये है आपका सिक्किम में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, कंचन से हम लोग लेंगे कांच, ठीक है, कांच का क्या बना हुआ है? सिक्का, ठीक है, कांच का, कंचन से हम लोगों ने क्या लिया? कांच, और कांच का क्या बना हुआ है? सिक्का। सिक्का से आपका हो जाएगा सिक्किम। तो इस तरह से कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पर ही है? सिक्किम में है। नेक्स्ट है आपका अहमदाबाद, और इसे शामिल किया गया था 2017 में और ये आपका है गुजरात में है। तो हम लोग ये भी जानते हैं कि अहमदाबाद जो है कहाँ है? गुजरात में है। तो इसे भी याद करने के लिए ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। एक क्वेश्चन ये पूछता है आपको, जो अहमदाबाद शहर है वो किस नदी के किनारे में है? तो वो आपका है साबरमती नदी के किनारे में जो है कौन सा है? अहमदाबाद शहर है। नेक्स्ट है आपका विक्टोरियन गॉथिक और आर्ट डेको, इसे शामिल किया गया था 2018 में, जो कि है महाराष्ट्र में। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, विक्टोरियन से हम लोग लेंगे विक्ट्री, ठीक है, विक्ट्री वही लोग हासिल करते हैं जो लोग महाशक्तिशाली होते हैं, ठीक है, महा महा यहाँ पे देखिए साउंड आ रहा है महा, ओके, विक्ट्री कौन लोग हासिल करते हैं? जो लोग महाशक्तिशाली होते हैं। महाशक्तिशाली से आपका हो जाएगा महाराष्ट्र, ओके, महाराष्ट्र, ओके। नेक्स्ट है आपका आर्ट, आर्ट डेको, तो यहाँ पर हम लोग पकड़ेंगे आर्ट देखो, ठीक है, आर्ट देखो मीन्स कला देखो, और कला हम लोग तभी देखते हैं जब कोई महान पेंटर होता है, ठीक है, महान पेंटर जब कोई पेंटिंग बनाता है तभी हम लोग क्या करते हैं? आर्ट देखते हैं, उसकी कला को देखते हैं।
ठीक है, आर्ट देखो, किसकी देखो, जो महान कलाकार बनाया है उसकी, महान से आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। और यदि आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं उन्हीं टॉपिक पर वीडियो बनाता हूं जिस टॉपिक से एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैंने इसको बहुत मेहनत से बनाया हुआ है। और कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ओके फ्रेंड्स, तो कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, be safe and be secure.